गर में जो नई प्लास्टिक की चीज़े देखते हैं वो जोरुनी की किसी फ्रेस मेटरियल से बनी हो ये भी हो सकता है कि उसे रिसाइक्ल करके बनाया गया हो क्योंकि आजकल पुराने कबाड से जोरुनी चीज़ों का मेनिफेक्ट्रिंग काफी बड़े अस्तर पे किया जा रहा है इसलिए आजकल चाहिए प्लास्टिक रिसाइक्लिंग हो ये प्लास्टिक की रिसाइक्लिंग ये आज के तीज़ी से बढ़ने वाले सबसे अच्छे बिजनस हैं और आप इस बिजनस के जरी अच्छी कमाई भी कर सकते हैं आजकल हमरे देस में कूडा, कचला और कबाड काफी तीजी से बढ़ रहा है इसलिए ऐसे में रदी कागज और प्लास्टिक को रिसाइक्ल करके नई चीज़ी मना ली जाए तो एक कमाई का एक अच्छत जड़िया हो सकता है और इस बिजनस की सबसे खास बात है कि आज भी इसके बारे में ज़्यदा लोग को पता नहीं है इसका बाड के बिजनस से भी लाखों कमाई की जाए रखती है और साथी साथ ये एको फ्रेंडली करवार है और लगुद्यो के तोर पे रिसाइकलिंग का ये करुबार आप छोटे बड़े सहर से लेके गाओ कस्बे में कहीं भी सुन कर सकते है दोस्तो प्लास्टिक पॉड़क की रिसाइकलिंग अभी सबसे तेजी से बढ़ता हुआ बिजनस है और इस बिजनस के प्लांट अपने देश में उसने ज्यादा नहीं है जितने होने चाहिए और देश की प्रेवरन को सबसे अधा खत्रा किसी चीज से है तो प्लास्टिक की है क्योंकि प्लास्टिक के पॉड़क कभी खुद से नस्थ नहीं होते हैं अगर बात करें इसके दिमांड की तो प्लास्टिक से रिसाइकल ग्रोव मेटरियल्स की मैनिफेक्ट्रिंग कंपनी में बहुत ज़गा डिमांड है क्योंकि ये फ्रेस मेटरियल से काफी ज्यादा सस्ता पड़ता है और इसलिए लोग इसे खरीजना पसंद करते हैं दोस्तों अगर बात करें प्लास्टिक दानों की धिमांड की जिससे प्लास्टिक पोड़क्त त्यार की जाते हैं और जिसे ग्रेनूर्स कहते हैं और कियोंगल कुछ बड़ी कंपनियों के दवारा manufacturing के विज़े से मार्केट में प्लास्टिक के दानों के हमेशा sortings बनी रहती है इसलिए जो बड़ी flexible packaging और दूसरी बड़ी plastic manufacturing company है वो चाइना या दूसरे देशों से प्लास्टिक के दानों के container import कर लेती है लेकिन Reliance और दूसरे बड़ी कमपनी को ज़्यादा और Cash Price के वज़ा से छोटे और Medium Level के Businessman की मजबूरी हो जाती है Recycle Plastic के दाने को खरीदना और ज़्यादा Demand और कम Supply के वज़ा से Recycle दानों के Demand काफी ज़्यादा बनी होगी है दोस्तों अगर आप थोड़ी जनकारी पता कर लें और कीवल 4 से 5 Plastic Manufacturing कमपनी से बात कर लें तो मेरा दवा है कि आप Plastic के दानों के Stockist बन के भी काफी अच्छे पैसे कमा सकते हैं वैसे दोस्तों इससे हम किसी और वीडियो में लिस्कॉस करेंगी और अगर बात करें Plastic Recycle Business को स्टार्ट करने की तो इस बिजनेस को दो तरीकों से स्टार्ट करें सकता है पहला यह कि अगर आपके पास Finance की प्रॉब्लम नहीं है तो आप खुद का Manufacturing Unit लगाएं और आपके द्वारा रिसाइकल किये प्रॉडक को Plastic Manufacturing Company को सप्लाई करें और दूसरा तरीका यह एक ही पहले कहीं अपना गुदाम बनाएं और फिर गाउं या सहर से कबाडियों से कांटेक्ट कर वहाँ पे वेस्ट मेटरियल को जमा करें और यही वेस्ट मेटरियल आपको काफी सस्ते रेट पे मिल जाएंगे और फिर जमा किर गए मेटरियल को आगे रिसाइकल करने वाली कांटनी को सप्लाई करें और जब आपको इस बिजनेस की अच्छी नॉलेग हो जाएं उसके बाद फिर खुद का Recycling Plant लगाएं सब्सक्राइब से पहले बोटल या दूसरे प्लास्टिक को क्रस किया जाता है प्लास्टिक बोटल क्रसर मसीन के जगी और यह मसीन विल्कुल बारी क्रस्ट कर देती है प्लास्टिक बोटल या दूसरे प्लास्टिक ब्रोडक्स और क्रस्ट करने के बाद जो क्रस्ट किया हो प्लास्टिक नीचे भीख रहा है उसे जुथ कहते हैं और दोस्तों बजार में आपको यह मसीन अलगलग प्रोड़क्शन कैपसीटी की में जाएगे और आपको जितनी कैपसीटी का प्लांट शुरू करना है उतनी कैपसीटी का मसीन खरीच सकते हैं दोस्तों आप इस मसीन के जड़े 20 केजी पर घंटा से लेकि दो टन पर अंटा तक प्लास्टी के पुड़क्रस कर सकते हैं वहीं दूस्तों क्रस्ट कीगे प्लास्टी के बोटल या दूसरे प्लास्टी के फ्लैक्स को कास्टिक सोडा और दूसरे केमिकल की मदद से साफ कर लिए जाता है और फिर इसे सुखा लिए जाता है और फिर सुखाये कि यह प्लास्टिक ग्रिनुवर्ट की दूस्तों आपको यह मसीन अलग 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 प्राइस में मिल जाएगी और ऐसे प्लांट को आप दो या तीन लोगों की मदब से चला सकते हैं और जो मसीन आपको वीडियो में दिख रही है उसका कॉंटेक्ट नमबर आपको वीडियो खरी सकते हैं पर अगर बात करी इसके द्वारा होने वाले प्रॉफिट मार्जिन की तो थोड़ी जनकाई और अच्छी मार्केटिंग स्कील के साथ 40-50% का प्रॉफिट मार्जिन कमाई जा सकता है जो लोकीशन की हिसाब से थोड़ा ज्यादा और कम हो सकता है कर दो झाल झाल दोस्तो आपको इस बिजन से जोड़ी कोई भी इंप्रमेशन चाहिए तो आप हमसे कमेंट करके भी पूर सकते हैं दोस्तो इस बिडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आपको बिडियो जोरू पसंद आई होगी तो प्लीज बिडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहने बिजन से आडियास पूचे सबसे पहले आपके पास